तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर फाइव कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Hijrat. देखिए, Hijrat को इंग्लिश में कहा जाता है माइग्रेशन, यानी कि स्थानांतरण। एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाना ही क्या कहलाता है? Hijrat कहलाता है, माइग्रेशन यानी कि स्थानांतरण कहलाता है। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी Hijrat किए थे शहर मक्का से शहर मदीना तक का, ठीक है ना। और अव्वल ना आखिर, मतलब अव्वल या आखिर, हम सभी इंसान को एक ना एक दिन Hijrat करना है। अगर हम लोग अपनी ज़िंदगी में Hijrat नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से, एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह नहीं जा पा रहे हैं, यानी कि Hijrat करने से अगर चूक भी जा रहे हैं ना हम लोग अपनी ज़िंदगी में, तो आखिरी Hijrat से हम लोग नहीं चूक सकते हैं, और वो है मौत। जी हाँ, आप लोग सुने होंगे ना, कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जानदार को जिसमें जान पाई जाती हो उसको एक ना एक दिन मौत का मज़ा चखना है। हर इंसान को, हर जानदार को मौत आनी ही आनी है। आप लोग कव्वाली भी सुने होंगे, मौत जब तुझको आवाज़ देगी घर से बाहर निकलना पड़ेगा। जी हाँ, भले ही आप लोग अपनी ज़िंदगी में घर से बाहर नहीं निकले हो, Hijrat नहीं किए हो, लेकिन जब मौत आवाज़ देगी ना, तब उस वक्त आपको घर से बाहर निकलना ही पड़ेगा। <laughs> उस वक्त आपका बस नहीं चल सकता है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, अपनी ज़िंदगी में Hijrat नहीं किए हैं कोई बात नहीं है, लेकिन Hijrat करना चाहिए, माइग्रेशन करना चाहिए, घूमने वगैरह जाना चाहिए। अपने घर को छोड़कर कहीं दूसरी जगह जाओ, थोड़ा घूमो फिरो, उससे आदमी टेंशन फ्री हो जाता है थोड़े देर के लिए। मतलब इंटरटेनमेंट भी करना ज़रूरी है, हमेशा मोबाइल में ही इंटरटेनमेंट नहीं करना चाहिए, ठीक है। थोड़ा फिज़िकली फ़िट रहना ज़रूरी है, बाहर जाओ घूमने के लिए, उससे मूड फ्रेश होता है, ठीक है। इंटरटेनमेंट करो, मतलब बाहर जाकर घूम फिर कर, मतलब फिज़िकली मेहनत करके, ये नहीं कि मोबाइल में इंटरटेनमेंट करें। अगर इंटरटेनमेंट करना है तो बिना मोबाइल का करें, यानी कि बाहर खेल कूद कर, फिज़िकली मेहनत करके, ठीक है, इस तरीके से। तो Hijrat करना चाहिए, और Hijrat करने से एक तरह से लोगों के बीच जो है ना, आप लोगों के बीच आपका जो है ना एक तरह से पहचान बनता है, ठीक है। और नए नए लोगों से आपकी मुलाकात होती है, तो इस तरह से एक्सपेंशन होता है, विस्तार होता है, ठीक है। तो इस चैप्टर में Hijrat के बारे में पढ़ना है, और खाना बदोश जो कि उनको बंजारा भी कहा जाता है, बंजारे आप लोग सुने होंगे, जिनको घुमक्कड़ भी कहा जाता है, जो कि जिनका घर स्थायी नहीं होता है, वो अपने घर को साथ में लेकर चलते रहते हैं और जो जगह पसंद आता है वहीं पर अपना टेंट तान देते हैं और रहना स्टार्ट कर देते हैं। कुछ दिन वहाँ रहते हैं और फिर उस जगह को छोड़कर दूसरे जगह चले जाते हैं, ठीक है। मतलब वो हमेशा घूमते रहते हैं, इसी वजह से घुमक्कड़ भी कहा जाता है बंजारों को। बंजारा बोलिए, खाना बदोश बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। तो इस चैप्टर में बंजारों के बारे में बताया गया है, Hijrat के बारे में बताया गया है, जो कि हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन इस चैप्टर के जो राइटर है Ahmad jamal pasha, मुसन्निफ़ जो हैं, उनके बारे में जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इस चैप्टर से और राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से आप लोगों के एग्ज़ाम में नो डाउट हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो तो मैं आप लोगों को बताते ही चलूँगी। इतना याद रखिएगा कि ये Hijrat नाम का जो चैप्टर है ये एक Inshaiya है। Inshaiya किसे कहते हैं, जस्ट इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देख रखा है तो Playlist का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज मिल जाएगा। चैप्टर नंबर फोर ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें मैं आप लोगों को बताई हूँ कि Inshaiya किसे कहते हैं। अगर देख रखे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप लोगों को पता होगा कि Inshaiya आखिर है क्या। तो ये चैप्टर क्या है, एक Inshaiya है और इस Inshaiya के Inshaiya निगार कौन है? Inshaiya जो इंसान लिखता है उसको कहते हैं Inshaiya निगार। तो Inshaiya निगार है Ahmad jamal pasha. तो यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से पूछ सकता है कि Hijrat नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि लेखक कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा Ahmad jamal pasha, टिक कर दीजिएगा। नहीं तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Hijrat नाम के Inshaiya के Inshaiya निगार कौन है, तो Inshaiya निगार वही है Ahmad jamal pasha. तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे धीरे से टिक करना है, ठीक है। तो चलिए चैप्टर को हम लोग बाद में पढ़ेंगे, थोड़े देर के लिए चैप्टर को साइड में रखते हैं और सबसे पहले समझते हैं Ahmad jamal pasha के बारे में सारा डिटेल्स जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और हाँ, आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मैम इंग्लिश कब कब से स्टार्ट होगा, तो देखिए आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, इंग्लिश बहुत ही जल्द इबाद सर के द्वारा लाया जा रहा है एकदम धुआंधार अंदाज में। आप लोग दो तीन दिन और वेट कर लीजिए क्योंकि डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी Gyapan एंट्रेंस अकेडमी पर कराई जा रही है, तो वहाँ पर सभी टीचर जो है ना बिजी हैं, तो कुछ दिनों में एग्ज़ाम जो है ना स्टार्ट हो जाने वाला है डीएलएड एंट्रेंस एग्ज़ाम का, तो फिर वहाँ से फ्री होकर अब बस Gyapan academy पर ही काम शुरू होगा और एकदम इंग्लिश हिंदी मतलब सारे लैंग्वेज सब्जेक्ट की तैयारी यहाँ से आप लोगों की एकदम ज़बरदस्त अंदाज में करा दी जाएगी। उर्दू तो चल ही रहा है, इंग्लिश हिंदी ये तीनों जो लैंग्वेज सब्जेक्ट है ना तीन सौ मार्क्स समझिए कि यहाँ से आप लोगों का पक्का है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो आप लोग दो तीन दिन और वेट कर लीजिए, इंग्लिश का बहुत ही जल्द बैच स्टार्ट होगा एकदम धुआंधार अंदाज में। तो चलिए आज के इस वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं, समझते हैं Ahmad jamal pasha के बारे में। Ahmad jamal pasha की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, इलाहाबाद का मोहल्ला है खुलदाबाद, वहीं पर, यानी कि Ahmad jamal pasha की पैदाइश किस जगह पर हुई, तो इलाहाबाद का मोहल्ला खुलदाबाद में, और कब, सन उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। और Ahmad jamal pasha के दादाजी का नाम था नजफ़ अली और इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था शुजाअत हुसैन, जिनकी दो शादी हुई थी, यानी कि इनके वालिद शुजाअत हुसैन की दो शादियाँ हुई थी। दूसरी बीवी का नाम था सरवरी खातून। उन्नीस सौ चालीस में इनका जो ख़ानदान है, Ahmad jamal pasha का ख़ानदान, वो इलाहाबाद को तर्क करके यानी कि छोड़ करके लखनऊ आ गए। ठीक है, जब लखनऊ आ गया इनका पूरा ख़ानदान, तो लखनऊ के अमीनाबाद के एक कच्चे अहाते में Ahmad jamal pasha के वालिद जो है शुजाअत हुसैन, वो एक मकान खरीदे थे और उस मकान का नाम रखे थे सरवरी मंजिल, यानी कि अपनी बीवी के नाम पर ही उस मकान का नाम, उस घर का नाम रखे थे सरवरी मंजिल। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कि लखनऊ के अमीनाबाद के कच्चे अहाते में जो मकान खरीदा गया था उस मकान का क्या नाम था। ठीक है, ऑप्शन में दिया रहेगा सरवरी मंजिल, तो धीरे से टिक करना है। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। Ahmad jamal pasha की इब्तदाई तालीम जो है जहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी वहीं पर हुई, और उसके बाद से मैट्रिक जो है ये हाई स्कूल से पास किए थे, क्वींस हाई स्कूल याद रखिएगा, लखनऊ 1950 में। ठीक है, फिर उन्होंने इंटरमीडिएट पास किया क्रिश्चियन कॉलेज से उन्नीस सौ तिरपन में, और फिर इन्होंने बीए यानी कि bachelor of arts Lucknow university से उन्नीस सौ छप्पन में पास किया, और फिर इन्होंने एमए भी किया था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। ठीक है, एमए कर लिए। उसके बाद से मिजाज के लतीफ़े नाम का इनका किताब जो है ना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में झलक बुक डिपो अलीगढ़ से शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित किया गया। झलक बुक डिपो अलीगढ़ जो है ना ये मिजाज के लतीफ़े नाम का किताब जो है ना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में शाये किया, प्रकाशित किया। ठीक है, और जब ये एमए कर चुके थे तो एमए करने के बाद लखनऊ आ गए वापस, क्योंकि एमए करने के लिए अलीगढ़ गए थे तो अलीगढ़ से ये वापस लखनऊ आ गए और माहनामा यानी कि मंथली मैगजीन का इजरा किए थे जिसका नाम था अवध पंच। याद रखना है, मस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्वेश्चन पूछा जाता है कि Ahmad jamal pasha किस माहनामा का इजरा किए, ऑप्शन में दिया रहेगा अवध पंच, धीरे से टिक करना है। ठीक है, तो मंथली मैगजीन था अवध पंच, इसकी शुरुआत किए थे Ahmad jamal pasha. और उसके बाद से कौमी आवाज़ नाम का एक शोबा इदारत था, यानी कि एक डिपार्टमेंट था, उसी में ये जुड़ गए उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में, यानी कि वहाँ पर नौकरी करने लगे कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट में। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में ये काम करने लगे और उन्नीस सौ छिहत्तर जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर तक काम करते रहे इस डिपार्टमेंट में, और उन्नीस सौ जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर में ये वहाँ से रिटायर हो गए। ठीक है, रिटायर होने के बाद ये जो है ना अपने ससुराल चले आए। देखिए, इनकी भी दो शादी हुई थी। इनकी दूसरी बीवी का नाम था सरवर जहाँ। Ahmad jamal pasha उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में इनकी दूसरी शादी हुई थी, जिनका क्या नाम था, सरवर जहाँ। और इनकी जो दूसरी बीवी है सरवर जहाँ, वो आगे चलकर सरवर जमाल के नाम से मशहूर हो गई, क्योंकि Ahmad jamal pasha की वाइफ थी तो सरवर जहाँ, बस जहाँ हटा दो जमाल लगा दो, सरवर जमाल के नाम से मशहूर हो गई। तो इन्हीं का मतलब Ahmad jamal pasha की वाइफ का घर यानी कि Ahmad jamal pasha का ससुराल सिवान था, तो ये सिवान चले आए, मतलब कि उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में ये रिटायर हुए थे कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट से, तो वहाँ से रिटायर होने के बाद ये सिवान चले आए अपने ससुराल और जैसे ही उन्नीस सौ छिहत्तर में सिवान आए ना, तो सिवान में आए तो वहाँ पर नौकरी भी इनको मिल गया, ज़की आफाक इस्लामिया कॉलेज यानी कि जेडे इस्लामिया कॉलेज में ये उर्दू लेक्चरर के तौर पर नौकरी करने लगे। उर्दू लेक्चरर के तौर पर इनको एक नौकरी मिल गई उन्नीस सौ छिहत्तर में ही और नौकरी करने लगे। और नौकरी करने के दौरान ही 28 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को पटना में दिल का दौरा पड़ने की वजह से इनका इंतकाल हो गया, यानी कि मौत हो गई, ठीक है ना। और ज़रा इनको जो अवार्ड मिला था उनके बारे में बात कर लेते हैं। गालिब एकेडमी की तरफ से सागर सूरी गालिब अवार्ड उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में Ahmad jamal pasha को मिला था, याद रखना है। उसके बाद से इनकी बहुत सारी किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट किताबों का नाम यहाँ पर मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। अगर आप लोगों को पूरा याद रखना है तो बुक में लिखा हुआ है सारा किताब का नाम, आप लोग याद रख सकते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, जैसे कि अंदेशा सहर, सितम ईजाद, लज़्ज़त आज़ार, मज़ामीन पाशा, फ़न लतीफ़ा गोई, पत्तियों पर छिड़काव वगैरह वगैरह, ढेर सारी इनकी किताबें हैं, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट किताब थे जो कि मैं लिख दी थी। तो ये हो गया Ahmad jamal pasha के बारे में सारी डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दी गई थी। अब चलिए हम लोग इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं और समझते हैं कि इस चैप्टर में क्या क्या बताया गया है। Hijrat, जैसा कि आप लोग जानते हैं, माइग्रेशन यानी कि स्थानांतरण, एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाना Hijrat कहलाता है, ठीक है। बंजारों के बारे में भी मैं आप लोगों को बता दी, जिनको खाना बदोश भी कहा जाता है या फिर इनको घुमक्कड़ भी कहते हैं। इनका घर जो होता है वो स्थायी नहीं होता है, ये अपने घर को यानी कि टेंट को साथ में लेकर घूमते रहते हैं। मतलब इनका एक तरह से बस्ती, आप यूँ कह सकते हैं कि कुछ ही लोगों का ग्रुप होता है, ठीक है। मतलब ये हमेशा ग्रुप में रहते हैं खाना बदोश, ठीक है। और ये अपने घर को साथ में लेकर घूम रहे होते हैं, जो जगह इनको पसंद आता है वहाँ पर टेंट तान देते हैं और रहना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। कुछ दिनों तक वहाँ तक कुछ दिनों तक वहाँ रहते हैं और जब वहाँ का जो पर्यावरण है इनके लिए प्रतिकूल हो जाता है तब उस जगह को छोड़ देते हैं और दूसरी जगह चले जाते हैं। मतलब किसी तरह घूमते रहते हैं। मतलब इनके लिए हर मुल्क मुल्क मास्त होता है। चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि क्या बता रहे हैं Ahmad jamal pasha इस चैप्टर में। Ahmad jamal pasha बता रहे हैं कि मैं बंजारों यानी कि खाना बदोश की बस्ती को रेलवे स्टेशन के नज़दीक देखा। जब मैं देखा ना तो खाना बदोश की जो बस्ती थी, कुछ दिनों से जो खाना बदोश वहाँ पर रह रहे थे, उनकी बस्ती में ज़िंदगी की एक अजीब सी चहल पहल दिखाई दे रही थी, जिसमें औरतें थे, मर्द थे, बूढ़े बच्चे सभी लोग थे। औरतें खाना बना रही थी, मतलब लड़कियां खाना बना रही थी, और औरतें टोकरियां बुन रही थी, बच्चे करतब दिखा रहे थे और जहाँ पर खाना बन रहा था वहाँ पर कुत्ते बिल्ली वगैरह मोर्चा लगाए हुए बैठे थे कि कब खाना बने कि हम लोग जल्दी से अपनी पेट पूजा करें, ठीक है। तो अजीब सी ज़िंदगी की चहल पहल नज़र आ रही थी। और Ahmad jamal pasha जो है ना, उन खाना बदोशों की बस्ती को हर रोज़ दो तीन चक्कर मार लिया करते थे, यानी कि हर रोज़ दो तीन बार ज़रूर देखने के लिए जाते थे रेलवे स्टेशन के नज़दीक, ठीक है। तो जब ये एक दिन गए तो क्या देखते हैं कि बंजारों की जो बस्ती है अब वो उस जगह को छोड़कर जा रही है। उनका सारा सामान जो है ना खच्चरों पर लाद दिया गया है, ठीक है ना।
अब उस जगह को छोड़कर वो जा रहे हैं और जब छोड़कर जा रहे हैं तो उनके चेहरे पर उदासी छाई हुई है, मतलब एक तरह से उस जगह को छोड़ने का गम भी है उनके उनके चेहरे पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो वही Ahmad jamal pasha सोच रहे हैं कि देखो बंजारों के लिए, यानी कि खाना बदोश यहाँ पर कुछ दिनों से रह रहे थे, उसके बाद से अभी इस जगह को छोड़कर जा रहे हैं, फिर कहीं घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे और फिर जो जगह इनको पसंद आएगी फिर वहाँ पर ये अपना टेंट डाल देंगे और वहाँ पर रहना शुरू कर देंगे, ठीक है। मतलब कि इन बंजारों के लिए जो होता है ना, हर मुल्क मुल्क मास्त होता है। मतलब बंजारों खाना बदोश के लिए हर मुल्क मुल्क मास्त होता है। हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब क्या, हर मुल्क अपना मुल्क होता है, ये जहाँ चाहें वहाँ पर अप, अपना टेंट डाल सकते हैं और रहना शुरू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसी वजह से Ahmad jamal pasha कह रहे हैं कि बंजारों के लिए हर मुल्क मुल्क मास्त होता है और हम जो मुहज़्ज़ब इंसान है ना, खाना बदोश के मामले में बहुत कमज़ोर है। देखिए जब वो खाना बदोश की बस्ती जा रही थी, यानी कि उस जगह को छोड़ कर जा रहे थे, इस चैप्टर में ही बताया गया है कि सबसे आगे खाना बदोश यानी कि बंजारों का सरदार चलता है, एकदम आँख को एकदम ताने हुए, चारों तरफ देखते हुए। जो सरदार होता है उसको सब चीज़ का ध्यान रखना होता है, तो आगे चल रहा है, पीछे पीछे मर्द चल रहे हैं, उसके पीछे औरतें, सबसे लास्ट में कुत्ते चल रहे हैं और कोई भी खाली हाथ नहीं चल रहा है, किसी ना मतलब सभी के हाथ में कोई ना कोई सामान है ही है। किसी के हाथ में बकरी की रस्सी, किसी के हाथ में कुछ, किसी के हाथ में कुछ, ठीक है। घोड़े पर बिल्लियाँ बैठी हुई हैं, तोते बैठे हुए हैं, ठीक है, खरगोश वगैरह बैठे हुए हैं। मतलब कि इसी तरीके से बस्ती जो है ना अब उस जगह को छोड़ कर जा रही है और छोड़ कर जाते समय उनके चेहरे पर उदासी भी है और सबसे आगे सरदार चल रहा है, सबसे पीछे कुत्ते चल रहे हैं और इस तरह से बंजारों की बस्ती जो है ना उस जगह को छोड़कर जा रही है, ठीक है। तो ये देखकर Ahmad jamal pasha थोड़े से ये भी उदास हो जाते हैं कि देखो इनके लिए हर मुल्क मुल्क मास्त है, अब ये इस जगह को छोड़कर जा रहे हैं, ठीक है। और एक तरह से इनके चेहरे पर भी उदासी है इस जगह को छोड़कर जाने की, अब पता नहीं ये कहाँ जाएंगे, किस जगह पर रहेंगे, ठीक है। अब वही आगे बात की है Ahmad jamal pasha कि हम जो मुहज़्ज़ब इंसान होते हैं, यानी कि जो सभ्य इंसान होता है, वो खाना बदोश के मामले में बहुत कमज़ोर होता है। जो काम बंजारे यानी कि खाना बदोश कर सकते हैं ना, वो हम सभ्य इंसान यानी कि समाज में रहने वाले इंसान नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एक तरह से इनका एक अलग ज़िंदगी बन गया है, इनका एक अलग समाज बन गया है बंजारों का। समाज से, समाज क्या, ये एक समाज से अलग कट चुके हैं, ठीक है ना, समाज से एकदम अलग कट चुके हैं, कोई भी इन पर ध्यान देता ही नहीं है बंजारों पर। इनकी अपनी एक अलग दुनिया है, समाज से बिल्कुल अलग हटकर ये है। और जो हम लोग सभ्य इंसान हैं, समाज में रहने वाले लोग, हम इन बंजारों से बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। जो काम बंजारे कर सकते हैं, खाना बदोश कर सकते हैं, वो हम सभ्य इंसान बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। बंजारों का जो बस्ती होता है ना, उनमें जितने भी लोग रहते हैं उनमें अपनापन होता है, वो दिखता है अपनापन। लेकिन देखो हम सभ्य इंसान को, हम लोग तो अपने ही से जलनशीलता रखते हैं, यानी कि एक दूसरे से जलते हैं, झगड़ते हैं, लड़ते हैं, कभी धर्म के नाम पर, कभी राजनीति के नाम पर, कभी कुछ कभी कुछ, मतलब कि हम सब सभ्य इंसान जो समाज में रहने वाले इंसान हैं वो बंजारों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। बंजारों में अपनापन है, बंजारों एक साथ मिल एक साथ मिलकर कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम सब इंसान उनके मुकाबले में बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इस चैप्टर में बताया गया है। आगे बात की है Ahmad jamal pasha कि खाना बदोश का घर और धंधा मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है। जिस तरह एक मासूम छोटा सा बच्चा रेत के घर को बनाता है और घर बिगड़ जाता है तो फिर से उसको तोड़ ताड़ देता है और फिर से बनाना स्टार्ट करता है, उसी तरीके से खाना बदोश का भी घर और धंधा होता है, यानी कि ये भी अपने घर को बनाते हैं। अगर घर अच्छा नहीं बना, थोड़ा शकल सूरत बिगड़ गया या फिर किसी भी तरह से कोई परेशानी आ गई तो फिर वो उस घर को उजाड़ देते हैं और फिर नया घर बनाना स्टार्ट कर देते हैं, और नहीं तो उस जगह को ही डायरेक्ट छोड़ देते हैं, दूसरे जगह जाकर अपना घर बना लेते हैं, ठीक है, यानी कि अपना टेंट तान लेते हैं। तो वही बोला गया है कि खाना बदोश का जो घर होता है वो मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद होता है, यानी कि मासूम बच्चे के घर के रेत की तरह होता है, ठीक है। खाना बदोश जो होते हैं वो अपनी ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं। कुम्हार आप लोग जानते हैं, गाँव देहात में कुहार बोला जाता है, जो कि बर्तन को बनाते हैं। लेकिन खाना बदोश जो होते हैं ना, ये अपने ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं, यानी कि अपने ज़िंदगी को खुद से बनाते हैं, ठीक है। जिस तरीके से एक कुम्हार बर्तन को बनाता है, मिट्टी की लोई को उठाकर और चक्की जो चलता है <laughs> बर्तन बनाने वाला उस पर डालता है और बर्तन को बनाता है, मिट्टी के बर्तन को, और कहीं से भी टेढ़ा मेढ़ा हो गया तो फिर से उसको उठा कर और फिर फिर से सानता है और फिर लोई बनाकर फिर डालता है और फिर उसको दोबारा से बर्तन बनाता है। बिल्कुल उसी तरीके से खाना बदोश जो होते हैं ये भी अपने ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं, यानी कि अपने ज़िंदगी को बेहतरीन ढंग से बनाते हैं। मतलब कि इनका घर जो है ना, इनके मन के लायक होता है, ठीक है। ये जहाँ पर चाहें वहाँ पर अपना टेंट डाल सकते हैं। अगर वहाँ पर किसी भी तरह का कोई समस्या आ गया, वहाँ का पर्यावरण इनके लिए अगर प्रतिकूल हो गया, तो फिर उस जगह को छोड़ दो, उस जगह को छोड़कर वो दूसरे जगह चले जाते हैं। ये खुद अपने ज़िंदगी के राजा होते हैं, ठीक है, अपने ज़िंदगी को अपने हिसाब से जीते हैं, ठीक है। इस तरह से जीना चाहिए ज़िंदगी को अपने हिसाब से, ठीक है। तो खाना बदोश क्या है, ज़िंदगी का कुम्हार है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं ज़रा, Hijrat इंसान की शिरस्त में है, यानी कि फितरत में है, जिसका सिलसिला तो जन्नत से शुरू होता है। यानी कि Hijrat जो है ना वो इंसान की शिरस्त में है, जिसका सिलसिला जन्नत से शुरू होता है। यानी कि ये जो Hijrat माइग्रेशन का सिलसिला शुरू हुआ था वो जन्नत से शुरू हुआ था। यानी कि आदम अलैहिस्सलाम को ही तो हुक्म हुआ था कि जाओ हमारी बनाओ बनाई हुई दुनिया पर आबाद हो जाओ, अल्लाह ताला का हुक्म था। तो वही आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहली बार इस पृथ्वी पर यानी कि इस दुनिया में आए, ठीक है, और ये दुनिया जो है ना आबाद हुई, ठीक है। तो एक तरह से Hijrat यानी कि माइग्रेशन की शुरुआत जो हुई वो आदम अलैहिस्सलाम से, यानी कि जन्नत से ही शुरू हुई थी, ठीक है। और हर इंसान को Hijrat करना, Hijrat तो एक फ़र्ज़ है जिसको अव्वल ना आखिर सबको अदा करनी है। अगर हम लोग किसी भी तरीके से अपने ज़िंदगी में Hijrat करने से चूक जाते हैं तो याद रखना है आखिरी Hijrat यानी कि मौत से नहीं चूक सकते हैं। ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच है मौत। मौत सबको आनी है। जब हम लोग की पैदाइश होती है ना, तभी हमारी मौत भी तय हो जाती है कि मौत किस जगह पर होगी, किस समय होगी, किन हालात में होगी, कब होगी, कैसे होगी, ये सब पहले से ही जब हम लोगों की पैदाइश होती है तभी तय हो जाती है, ठीक है। मौत से किसको रिश्तेदारी है, आज तुम्हारी तो कल किसी और की बारी है, आप लोग सुने होंगे ना। तो हर इंसान को मौत आनी ही आनी है। मौत क्या है, एक फ़र्ज़ है, ठीक है। अब देखिए ये तो बता दिया गया है। अब यहाँ पर Ahmad jamal pasha आगे बता रहे हैं कि मगरिब ग़ुलामी की अलामत है, इसके जानिब Hijrat तो ऐसी है जैसे आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। मगरिब यानी कि पश्चिम जो है ना, पश्चिम को Ahmad jamal pasha क्या कर रहे हैं, ग़ुलामी की अलामत बता रहे हैं, यानी कि ग़ुलामी की निशानी कह रहे हैं कि मगरिब क्या है, ग़ुलामी की अलामत है, क्योंकि इसके जानिब Hijrat तो ऐसी है जैसे आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। यानी कि पश्चिम की तरफ Hijrat करना, माइग्रेशन करना ऐसा है जैसे एक आज़ाद पंछी हो और उसको सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। मतलब कि बहुत सारे लोग देश विदेश में जाते हैं, ठीक है, यानी कि पश्चिम जाते हैं, Hijrat करते हैं, विदेश जाते हैं कमाने के लिए, वहाँ पर वो अच्छे पैसे तो कमाते हैं, लेकिन जो अपना देश होता है ना वो अपना ही होता है। अपने देश में हम आज़ाद होते हैं, कहीं भी किसी तरह का बाउंड्री नहीं होता है, हम अपने देश में जो चाहे, एक तरह से आज़ादी, इंडिपेंडेंस फील होता है, ठीक है, अपना देश है। लेकिन जब वही हम विदेश में जाते हैं, यानी कि पश्चिम की तरफ Hijrat करते हैं, तो वहाँ पर अच्छा पैसा जाकर लोग कमाते हैं, अच्छे पैसे कमाते हैं विदेश जाकर पश्चिम की तरफ Hijrat करके, लेकिन वहाँ के रूल और रेगुलेशन में बंध जाते हैं, ठीक है। अब वहाँ के कायदे और कानून को फॉलो करना पड़ता है, एक तरह से चारों तरफ से बाउंड्री हो जाती है, मतलब ऐसा लगता है कि पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। पैसा तो अच्छा कमाते हैं, लेकिन वहाँ के अब रूल और रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है, एक घुटन जैसी महसूस होती है। वो आज़ादी जो अपने देश में फ़ील होती है वो विदेश में फ़ील नहीं हो पाती है, ठीक है ना। तो इसी वजह से Ahmad jamal pasha कह रहे हैं कि मगरिब ग़ुलामी की अलामत है, क्योंकि इसके जानिब Hijrat तो ऐसी है जैसे आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया, यानी कि पिंजरा तो सोने का है, लेकिन दुख इस बात का है कि वो कैद है उस पिंजड़े में, ठीक है, आज़ाद नहीं है।
अब देखिए आखिर में Ahmad jamal pasha यानी कि Inshaiya निगार को Hijrat में इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती और वसाअत का एहसास होता है। यानी कि आखिर में Ahmad jamal pasha को जो है ना Hijrat यानी कि माइग्रेशन में इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती और वसाअत का एहसास होता है। मतलब कि एहसास होता है कि Hijrat करने से भाईचारा बढ़ती है, ठीक है, आलमी यकजहती और वसाअत यानी कि एक्सपेंशन होता है, विस्तार होता है, लोग आपको जानते हैं, आप लोगों को जानते हैं। जब माइग्रेशन करते हैं यानी कि स्थानांतरण करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो आपकी पहचान बनती है लोगों के बीच, आप दूसरे लोगों को जानते पहचानते हैं, दूसरे लोग आपको जानते पहचानते हैं। इस तरह से एक्सपेंशन यानी कि वसाअत, विस्तार होता है, ठीक है ना, और इंसानी भाईचारा भी बढ़ता है। तो ये सारी चीज़ें यानी कि इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती, वसाअत, ये सब कुछ Ahmad jamal pasha को Hijrat में नज़र आती है। और यहीं पर फाइनली ये चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो बहुत गलत बात है। आप लोग स्टार्टिंग में ही मैं बोली थी कि लाइक कर दीजिए, अभी तक अगर आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन, चारों तरफ शेयर कर दें फटाफट। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चलिए तो फिर आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगले वीडियो का आप लोग इंतज़ार कीजिएगा, बहुत जल्द अगला वीडियो अपलोड होगा। देखिए एक दो दिन एब्सेंट हो जाता है तो आप लोग घबराइए नहीं, आप लोग प्रीवियस वीडियो देखकर रिवीजन कर लीजिए। ऐसा नहीं कि मैम वीडियो अपलोड नहीं कर रही हैं तो हम नहीं पढ़ेंगे, चुपचाप रहेंगे, हम भी इंतज़ार करते हैं। नहीं, आप लोग ऐसा नहीं सोचिए कि मैम चुपचाप बैठी हुई हैं, वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है। कैमरे के पीछे आप लोगों के लिए ही मेहनत चल रही होती है, इसी वजह से एक दो दिन वीडियो एब्सेंट हो जाता है। लेकिन आप लोगों को चुपचाप बैठना नहीं है, बल्कि प्रीवियस वीडियो को देखकर रिवीजन करना है। मान लीजिए आज के इस वीडियो में मैं जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ाई आप लोग पढ़ लिए, अब कल वीडियो अपलोड नहीं हो पाया किसी कारणवश, तो क्या आप लोग चुपचाप बैठे रहेंगे? नहीं, चुपचाप बैठना नहीं है, बल्कि तैयारी करनी है, रिवीजन करना है। फिर से आज के इस वीडियो को देख लीजिए, नहीं तो इसके पहले जो भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ पिछला वीडियो देखकर आप लोगों को रिवीजन करना है जब तक कि नेक्स्ट वीडियो अपलोड नहीं हो पाता है। और जैसे ही अगला वीडियो अपलोड हो तुरंत आपको देखकर उस चैप्टर को भी कंप्लीट करना है। तो चुपचाप बैठना नहीं है, हमेशा रिवीजन और प्रैक्टिस करते रहना है अगर आप चाहते हैं हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड उर्दू में लाना तो, ठीक है। किसी भी सब्जेक्ट को फुल मार्क्स गेन करने के लिए, यानी किसी भी सब्जेक्ट में टोटल मार्क्स लाने के लिए ज़रूरी है प्रैक्टिस और रिवीजन, दो चीज़ें, रिवीजन और प्रैक्टिस, और प्लस कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए। तो अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो, प्रैक्टिस आप हमेशा कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, तो समझिए कि उस सब्जेक्ट में आप लोगों का फुल मार्क्स तो पक्का आना ही आना है। तो इसी वजह से मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ, बार बार कहती हूँ और आगे कहते भी रहूँगी कि प्रैक्टिस कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करना है, रिवीजन करना है। जो कुछ भी मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका देती हूँ तो स्क्रीनशॉट लेकर रखिए, या फिर पीडीएफ दिया जाता है, पीडीएफ ले लीजिए, तो उसको जीरोक्स करवा लीजिए, अंडरलाइन करके, हाईलाइट करके प्रैक्टिस कीजिए जितना ज़्यादा हो सके, ताकि चीज़ें आप लोगों के माइंड में लंबे समय तक फिट रहे। ठीक है, तो चलिए हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।